हेलो प्यारे बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं application of determinant and matrices. देखिए, determinant पूरी आपको लगभग लगभग पढ़ा दी गई है, मैट्रिसेस भी लगभग पढ़ा दी गई है। अब इसको इसके एप्लीकेशन क्या है, देखिए एक्चुअली जब हम इक्वेशन सॉल्व करते हैं हम, तो हमारे पास दो तरीके थे। हम नाइन टेंथ में सॉल्व कर चुके हैं कि अगर A one x plus B one y is equal to C one, A two x plus B two y is equal to C two, इसको हम सॉल्व करना चाहते हैं और पहले चेक करना चाहते हैं कि सॉल्व हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। सॉल्व करने का मतलब होता है x और y की वैल्यू निकालनी। तो हम क्या करते थे, देखिए दो चीज़ें हैं। अगर मैं ये चूंकि x और y में लीनियर इक्वेशन है तो इसको अगर हम ग्राफ में ड्रा करेंगे तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलेगी, ठीक है, और इसको ड्रा करेंगे तब भी स्ट्रेट लाइन मिलेगी। अगर ये स्ट्रेट लाइन एक जगह कट करती हैं तो जहां पे कट करती हैं ये इसका सोल्यूशन होता है। तो अगर एक जगह कट करती हैं और हम मान लें कि ये एक्स वन वाई वन पे कट कर रही हैं, तो हम कहेंगे इसमें यूनिक सोल्यूशन होगा, यूनिक सोल्यूशन होगा, अद्वितीय सोल्यूशन होगा, अद्वितीय हल होगा हिंदी में कहा जाता है, ठीक है। यह भी हो सकता है कि ये दोनों लाइनें पैरेलल हों, एक दूसरे के समांतर हों, कहीं भी कट नहीं करेंगी, तो नो सोल्यूशन होगा, इसका कोई भी सोल्यूशन नहीं होगा, कोई हल पॉसिबल नहीं है। यह भी हो सकता है कि ये दो लाइनें, एक लाइन ऐसे हो और दूसरी इसी के ऊपर लाई करें, तो हम कहेंगे इनफाइनाइट सोल्यूशन होगा, इनफाइनाइट सोल्यूशन, अनंत हल होगा इसका, ठीक है। तो ये हम पढ़ चुके हैं क्लास टेंथ में, ठीक है। अब भाई ग्राफ नहीं खींचना आपको, तो इसको कैसे चेक करें, तो बताया गया आप A1 और A2 यानी जो x के गुणांक हैं, कोफिशिएंट है, उनका रेशियो निकाल लीजिए, B1 B2 निकाल लीजिए और C1 C2 निकाल लीजिए। पहली बात, अगर A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2, तो ये पहली कंडीशन आएगी, ठीक है। दूसरी बात, अगर A1 upon A2 और B1 upon B2 equal है but not equal to C1 upon C2, तो ये दूसरी कंडीशन आएगी, नो सोल्यूशन। और अगर तीनों इक्वल आएंगे, A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2, ये तीसरी कंडीशन आएगी। तो ये चेक करने का तरीका वहां पर था, लेकिन हम चूंकि Matrix और determinant में जा रहे हैं तो वहां कैसे इसको हम सॉल्व करें, कैसे चेक करें कि ये सोल्यूशन पॉसिबल है कि नहीं है। हल करना तो बात की बात है, ठीक है, क्योंकि ये भी हो सकता है कि भाई ऐसी लाइनें मिले, ये भी हो सकता है कि ऐसी लाइनें मिले, ये भी हो सकता है कि ऐसी लाइंस मिले। तो कैसे इसको चेक करेंगे जरा समझिएगा। By using determinant and matrices कैसे इसको सॉल्व किया जाए। देखिए सबसे पहले हम करेंगे क्या कि कोई इक्वेशन अगर ऐसी लिखी होगी A one A x A one x plus B one y is equal to C one और A two x plus B two y is equal to C two, ये एक्स और वाई में है, ये एक्स वाई जेड में भी हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले इसको आप Matrix फॉर्म में लिखिए, writing in matrix form, writing in matrix form, इसको Matrix फॉर्म में लिख दीजिए। हिंदी में भी Matrix ही कहते हैं ज्यादातर, आप भी बोल सकते हैं आप। तो इसमें हम करते क्या हैं, सबसे पहले एक Matrix बनाते हैं और x के कोफिशिएंट लिखते हैं यहां पर A one A two B one B two, Y के लिख देते हैं और इसमें एक्स वाई लिख देते हैं और इज इक्वल टू यहां पर लिखेंगे सी वन सी टू। इस Matrix का नाम मैं ए लिख देता हूं और जब मैं एक्स वाई निकालूंगा तो ये उधर ट्रांसफर होके जाएगा और बन जाएगा ए इनवर्स। तो यानी कि सबसे पहली तो कंडीशन ये है कि जो Matrix हो वो इन्वर्टिबल होनी चाहिए, यानी उसका इनवर्स पॉसिबल होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहां से हम बात शुरू करते हैं, क्योंकि हमको पहले चेक करना पड़ेगा कि किसी भी इक्वेशन का सोल्यूशन पॉसिबल है कि नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले तो कहा गया एक आएगा पहली चीज कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट, ठीक है, और दूसरा आएगा इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट। एक होगा कंसिस्टेंट, एक होता इनकंसिस्टेंट, यानी ये संगत कहते हैं इसको और ये होगा असंगत। संगत का नाम से लग रहा है कि जहां पर प-, जो सोल्यूशन है वो पॉसिबल हो वो कंसिस्टेंट है, और जो पॉसिबल ना हो वो इनकंसिस्टेंट होगा। तो पहले तो आपसे चेक कराएंगे ये कि आप बताओ कि ये भाई सोल्यूशन कंसिस्टेंट है कि नहीं है। तो उसके लिए आप सबसे पहले करेंगे क्या, देखिए सबसे पहली कंडीशन अभी हम बता चुके हैं कि पहले तो आपको ए इनवर्स निकालना चाहिए, यानी कि अगर जो Matrix है if A is invertible, invertible यानी व्युत्क्रमणीय है, यानी जिसका इनवर्स निकाला जा सकता है, तो ये कंसिस्टेंट होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ए इनवर्स जो है वो एग्जिस्ट करेगा, exist and solution हैज या and unique solution is there, unique solution होगा, यानी ये कैसा होगा, कंसिस्टेंट होगा, अद्वितीय हल होगा इसका, पहली चीज। दूसरी बात कि अगर ये इन्वर्टिबल नहीं है तो if A is not invertible. अच्छा, इन्वर्टिबल चेक करने का तरीका क्या होता है कि आप determinant ए की निकालिए और वो जीरो नहीं होना चाहिए। आपको याद हो इसकी पहले वीडियो में हमने बताया है कि इनवर्स निकालने का तरीका था कि हम adjoint A divided by determinant of A, तो ये अगर जीरो नहीं होता है तो हम कहेंगे ये इन्वर्टिबल है, तो determinant ऑफ ए जीरो नहीं होगा। अगर हम कहें कि if A is not invertible, is not invertible, यानी ये व्युत्क्रमणीय नहीं है, मतलब determinant ऑफ ए जीरो है तो, तो आप कहेंगे इनकंसिस्टेंट होगा। लेकिन अभी हम एक केस बता रहे थे कि भाई ये दो लाइनें हैं, चलिए कोई सोल्यूशन नहीं है, लेकिन अगर एक लाइन के ऊपर दूसरी लाइन लाई करे तो तब तो मैनी सोल्यूशन हो जाएगा। तो अब क्या करते हैं, अभी हम थोड़ी देर पहले बता रहे थे, यहां पर हमने determinant लिखा था, वो ए थी, ये एक्स था, ये बी थी, अभी हम क्वेश्चन बताएंगे। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, अगर ऐसी पॉसिबिलिटी है ये इन्वर्टिबल नहीं है तब क्या करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहला केस आपको adjoint ए निकाल करके उसका बी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। और अगर ये जीरो नहीं आता है, अगर ये जीरो नहीं आता है तो नो सोल्यूशन, कोई भी सोल्यूशन इसका पॉसिबल नहीं है। कैसा केस होगा, ये पैरेलल लाइन का केस होगा अगर एक्स वाई में इक्वेशन है तब। और दूसरी बात, अगर adjoint ए और इंटू बी निकाला और जीरो है तो मैनी सोल्यूशन, यानी या तो नो सोल्यूशन होगा, ये भी हो सकता है नो सोल्यूशन और मैनी सोल्यूशन, मैनी सोल्यूशन भी हो सकता है, उसको चेक करके बताना पड़ेगा। तो ये केसेस हैं कि कोई भी इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। तो these are the method to check the consistency और नॉट, और this is the method that you have to see कि how to store in your mind, क्योंकि एग्जामिनेशन में ये सब गड़बड़ हो जाता है, ये हौच पौच हो जाता है, कौन सा मेथड याद रखें कौन सा भूल जाए। तो मैं एक्सरसाइज 4.6 लेके चल रहा हूं, NCERT की 4.6 एक्सरसाइज बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि यहां सभी क्वेश्चंस एक जैसे हैं तो हम कुछ क्वेश्चन इसके डिस्कस करेंगे और कुछ आप अपने आप करेंगे। पहले 1 टू 6 क्वेश्चन में उन्होंने कहा है examine the consistency of the system, consistency इसकी चेक करनी है, जरा समझिएगा। एक्सरसाइज 4.6 के बारे में बात करने जा रहे हैं NCERT। पहला क्वेश्चन, देखिए x plus two y is equal to two and two x plus three y is equal to three. इन्होंने कहा ये बताओ ये कंसिस्टेंट है कि नहीं है, बस और कुछ नहीं करना आपको, यानी सोल्यूशन पॉसिबल है कि नहीं है। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, राइटिंग इन Matrix फॉर्म, इसको हम क्या करेंगे, राइटिंग इन Matrix फॉर्म, इसको Matrix फॉर्म में लिख देंगे। लिखिए क्या तरीका अभी हमने बताया, ये इसके जो गुणांक होते हैं, कोफिशिएंट होते हैं, लिखते हैं एक्स की क्या है वन और टू, और ये टू और थ्री, और ये x y is equal to two three. इसका पूरा नाम देंगे ए, इसको लिखेंगे एक्स कैपिटल, इसको लिखेंगे बी। ये हमने निकाल लिया। यहां ए क्या है, where A is equal to one two two three. हम एक उधर ट्रांसफर करेंगे, एक्स निकालेंगे, वो बात की बात है। इन्होंने आपसे ये नहीं कहा इसको आप चेक करके बताओ, उन्होंने कहा ये बताओ कि ये कंसिस्टेंट है कि नहीं है। तो आप क्या करेंगे, आप determinant ऑफ ए निकालेंगे, ए का determinant निकालिए, यानी ये इन्वर्टिबल है कि नहीं है। क्योंकि अगर मैं यहां से x की वैल्यू निकालूंगा तो ए इनवर्स बी होगा, बी ए इनवर्स नहीं होगा, पहले ए इनवर्स आएगा। क्यों आएगा अभी क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। तो पहले ए इनवर्स एग्जिस्ट होना चाहिए। इसके determinant निकालो तो क्या आएगा, one two two three. Solve करिए तो क्या आएगा, three minus four is equal to minus one is not equal to zero, यानी कि ए इनवर्स जो है वो एग्जिस्ट करता है। सो इट इज कंसिस्टेंट, ये कंसिस्टेंट है यानी संगत है, एंड हैज यूनिक सोल्यूशन, इसका यूनिक सोल्यूशन होगा। समझ में आया ये कंसिस्टेंट है कि नहीं है, इसको चेक करने का तरीका, इसको हम चेक कैसे करें, ये स्टेप्स याद भी रखने पड़ेंगे आपको। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन अपने आप करोगे, ये भी कंसिस्टेंट है, हमने चूंकि लगाया है तो इसमें जो जो आपको लगेंगे टेक्निकल वो हम बताएंगे। थर्ड क्वेश्चन देखिएगा, रैंडमली आप ये देखेंगे और आपको कहीं अगर कोई दिक्कत हो तो मैं अपना मेल आईडी लिख दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, आप मेल पे पूछ सकते हैं, हम उसका उत्तर जरूर आपको देंगे, ठीक है। देखिए थर्ड क्वेश्चन देखिए, केवल चेक करना है कंसिस्टेंटी है कि नहीं है। X plus three y is equal to five और two x plus six y is equal to eight.
देखिए ध्यान से, <coughs> इसके पहले हम बता रहे थे कि अगर x का इसमें कोफिशिएंट वन है, ये वन अपान टू करिए, थ्री अपान सिक्स करिए, ये भी वन अपान टू आएगा, तो वन अपान टू ये भी one upon two, but five upon eight equal नहीं है, तो ये पैरेलल लाइन है, ये तो दिख रहा है हमको। लेकिन इसको पहले आप Matrix फॉर्म में लिखिए, क्योंकि हमको Matrix मेथड से लिखना है, राइटिंग इन Matrix फॉर्म। इसको Matrix फॉर्म में लिखिए। क्या तरीका हमने बताया अभी कि इसको आप वन लिखिए, इसको आप टू लिखिए, इसको आप थ्री लिखिए, इसको आप सिक्स लिखिए। पहले x के कोफिशिएंट, फिर y के कोफिशिएंट, फिर यहां पर एक्स वाई लिख दीजिए इज इक्वल टू, यहां पर आप फाइव एट लिख दीजिए। इस Matrix का नाम ए मानिए, इस Matrix को कैपिटल एक्स मान लीजिए, इस Matrix को कैपिटल बी मान लीजिए, तो एक्स की वैल्यू आएगी ए इनवर्स बी। हमें चूंकि एक्स वाई नहीं निकालना है, केवल ये दिखाना है कंसिस्टेंट है कि नहीं है, तो वेयर ए इज व्हाट, जहां पर ए क्या है, ए आपका है वन थ्री टू सिक्स। तो सबसे पहले तो आपको यह दिखाना पड़ेगा ये इन्वर्टिबल Matrix है कि नहीं। तो determinant ऑफ ए निकालते हैं पहले, determinant ऑफ ए यानी कि determinant ऑफ ए, ये मॉड नहीं है, ध्यान रखिएगा। Determinant one three two six, one three two six multiply करिए, six minus six is equal to zero. अब गड़बड़ आ गया, यानी इन्वर्टिबल तो नहीं है, so it is not invertible, it is not invertible, invertible यानी A inverse does not exist, A inverse exist नहीं करता है। तो क्या होगा भाई, लाइनें ऐसे भी हो सकती हैं पैरेलल, और लाइनें एक दूसरे के ऊपर भी लाई कर सकती हैं, मैनी सोल्यूशन भी हो सकता है। तो हमने कहा उसमें आप adjoint ए इंटू बी निकालिए। देखिए पहले adjoint ए निकालना पड़ेगा आपको, तो adjoint ए के लिए अब adjoint ए आपको मालूम होना चाहिए क्या होता है, लेट फॉर adjoint ए। ये लफड़ा हम किसके लिए करने जा रहे हैं, adjoint ए के लिए हम करने जा रहे हैं। हेडिंग दे सकते हैं आप कि आप क्या निकालने जा रहे हैं। देखिए ध्यान से, हमने मान लिया कि लेट कोफैक्टर सहखंडज ऑफ ए इज सी, बी मान नहीं सकते, बी ऑलरेडी हम यहां पर मान चुके हैं। तो सी इज इक्वल टू कैसे निकलेगा, ये A one one, A one two, A two one, A two two. इसके लिए सबसे पहले adjoint कोफैक्टर से सब देख लीजिएगा कहां से निकाला गया है। इसके लिए करेंगे तो प्लस में आएगा, ये रो कटा, एक कॉलम कटा, सिक्स बचेगा। यहां लिखेंगे तो माइनस का टू आएगा, यहां लिखेंगे तो <coughs> माइनस का थ्री आएगा, यहां लिखेंगे तो वन आएगा। अब adjoint ए क्या होता है, सी का ट्रांसपोज कर देंगे, रो को कॉलम में चेंज कर देंगे, तो क्या आएगा six minus two minus three one. ये आ गया आपका adjoint ए। अब adjoint ए का बी से मल्टीप्लाई करो। देखो लेंदी क्वेश्चन होंगे, बहुत ध्यान से समझिएगा। Adjoint ए इंटू बी करते हैं। Now adjoint A multiplied by B करते हैं, तो adjoint ए तो आप निकाल चुके हैं six minus three minus two one, और बी क्या है फाइव एट, फाइव एट। इसको मल्टीप्लाई करिए, इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स फाइव जा थर्टी प्लस माइनस का चौबीस, माइनस का चौबीस आएगा। इसका ऐसे करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का फाइव प्लस का एट आएगा, यानी ये आ गया आपका सिक्स और थ्री। ये जीरो Matrix नहीं है। तो अभी हमने क्या कहा कि अगर adjoint A into B zero नहीं है तो नो सोल्यूशन, नो सोल्यूशन, कोई भी सोल्यूशन पॉसिबल नहीं है, या इसको कहेंगे असंगत है, ये इनकंसिस्टेंट है, यानी ये असंगत है, ये कोई भी सोल्यूशन नहीं देगा। अगर ग्राफिकली हम समझने की कोशिश करें तो हम कह सकते हैं कि अगर दोनों से हम लाइन ड्रॉ करें तो we get a parallel line, हमको एक पैरेलल लाइन मिलेगी। तो this is the third question. Okay, देखिए fourth question X Y Z वाला है, थोड़ा सा लेंदी आएगा और कैलकुलेशन भी लेंदी होंगे थोड़े से, तो जरा ध्यान से समझिएगा इसको। देखिए फोर्थ क्वेश्चन एक बार बुक में पढ़ लीजिए क्या है, वही करना है कि कंसिस्टेंट है कि नहीं है, हम रेंडमली डिस्कस कर रहे हैं। फोर्थ चूंकि तीन ही क्वेश्चन वाला है इसलिए हम बता रहे हैं। देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या बता रहा है। फोर्थ कह रहा है कि x plus y plus z is equal to one, दूसरा इक्वेशन है two x plus three y plus two z is equal to two, और ये है nine x A x sorry A x plus A y plus two A z is equal to four. तो बताइए कंसिस्टेंट है कि नहीं है। तो सबसे पहले तो आप राइटिंग इन Matrix फॉर्म, सबसे पहले क्या करेंगे आप इसको राइटिंग इन Matrix फॉर्म, सबसे पहले इसको Matrix फॉर्म में लिख देंगे। Matrix फॉर्म क्या तरीका होता है, x के कोफिशिएंट क्या यहां पर है, ये वन है, ये टू है, ये a है। Y का क्या है, ये वन है, ये थ्री है, ये ए है, ये क्या है, ये वन है, ये टू है, ये टू ए है। देखिए वैसे तो इसको एक्सपेंड कर दीजिए डायरेक्ट आप, सॉरी अभी ऐसे लिखा रहने दीजिए, और into X Y Z is equal to one two four. इसको ए मान लिया हमने, इस Matrix का नाम दे दिया capital A into capital X is equal to capital B. तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ए इनवर्स इंटू बी। ये इक्वेशन वन आ गया। अगर मुझे सॉल्व करना होगा तो ए इनवर्स निकालने के बाद यहां रखी जाएगी वैल्यू, इसलिए हमने इसको बताया। जहां ए क्या है, where A is equal to है आपका one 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 two three two A A two A. अब सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसकी determinant निकालते हैं, determinant ऑफ ए। क्योंकि हमसे कहा गया कि चेक करके दिखाओ, वैसे भी निकालना पड़ेगा। अगर इनवर्स निकालना होगा तो adjoint A upon determinant of A होता है, तो सॉल्व तो करना ही करना है आपको है। तो इसका determinant निकालते हैं, one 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 two three two A A two A. ऐसा करते हैं कि determinant इसको एक्सपेंड करने के पहले रूल्स लगा दीजिए, इसमें से इसको माइनस कर दो, इसमें से इसको माइनस कर दो, ये पढ़ चुके हैं आप। सी वन में सी टू माइनस कर दो और सी टू में एक ऑपरेशन कर दो, C two minus C three, तो ये क्या हो जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, इसको माइनस करोगे तो माइनस वन आएगा, ये जीरो आ जाएगा, इसको करोगे तो जीरो आ जाएगा, ये वन आएगा, ये माइनस का ए आएगा, ये वन आएगा, ये टू आएगा, ये टू ए आएगा। इसको किसी ही एक के अलांग खोल दीजिए, मैं पहले कॉलम रो के अलांग खोलता हूं, प्लस माइनस प्लस, तो ये वन आएगा, रो कटा कॉलम कटा, इसका ऐसे मल्टीप्लाई होगा ए माइनस जीरो, तो ये ए आ गया is not equal to zero, so A inverse exist. A inverse क्या है, एग्जिस्ट करता है, यानी ए इज इन्वर्टिबल, ए जो है वो इन्वर्टिबल है, सो कंसिस्टेंट होगा। क्या होगा ये, कंसिस्टेंट होगा, यानी यूनिक सोल्यूशन होगा, संगत होगा और इसका यूनिक सोल्यूशन होगा। हिंदी मीडियम वाले बहुत नाराज ना हो, इन वर्ड्स को पकड़िएगा। आप बड़े क्लास में ऑलरेडी आपको इंग्लिश में पढ़ना पड़ेगा, इसलिए इन वर्ड्स को हम पहले शुरुआत में वीडियो में बता चुके हैं। कंसिस्टेंट का मतलब संगत होता है और adjoint determinant ये लैंग्वेज आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब अगला देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, ये फोर्थ है। अच्छी बात है, इसमें ऑलरेडी ये इन्वर्टिबल आ गया। अब अगर इन्वर्टिबल ना होता तो थोड़ा सा और ये लंदी क्वेश्चन जाता। देखिए ध्यान से, इसका फिफ्थ क्वेश्चन लेके चलते हैं। Fifth question, three x minus y minus two z is equal to two, two y minus z is equal to minus one और three x minus five y is equal to three. और कह रहे हैं बताओ ये कंसिस्टेंट है कि नहीं। सबसे पहले तो आपको इसको Matrix फॉर्म में लिखना पड़ेगा, writing in matrix form, writing in matrix form. इसको आव्यूह के रूप में लिखने पर इसके गुणांक लिखते हैं, कोएफिशिएंट लिखते हैं। एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ क्या है थ्री, यहाँ क्या है नहीं है जीरो, यहाँ क्या है थ्री, यहाँ वाई का क्या है माइनस वन, यहाँ वाई टू, यहाँ वाई माइनस फाइव, यहाँ जेड का क्या है माइनस का टू, यहाँ जेड का क्या है माइनस का वन, यहाँ जीरो। ये हो गए कोएफिशिएंट और ये आ गया आपका x y z is equal to, ये आ गया आपका टू माइनस वन थ्री। बहुत ध्यान से करिएगा, इसका नाम दे दिया ए, इसका नाम दे दिया एक्स, इसका नाम दे दिया बी, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई A inverse B, where A is this, ये पहले से आपको मालूम है। अब determinant ऑफ ए निकालने की कोशिश करते हैं। determinant क्या आएगा three zero three minus one two minus five minus two minus one zero. इसको एक्सपेंड कर सकते हैं, लेकिन एक चीज मैं करना चाहता हूं, इसमें से इसको माइनस कर दूंगा तो यहां एक जीरो और आ जाएगा। अब आप कहें ऐसा ना करें तो मत करिए, कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट कर सकते हैं तो डायरेक्ट हम कर देते हैं। देखिए इसको थ्री लिखेंगे, ये रो कटेगा, ये कॉलम कटेगा, ये रो कटेगा, ये कॉलम कटेगा, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा जीरो माइनस, ये प्लस का फाइव आएगा तो माइनस ही रहेगा, फिर माइनस का जीरो आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर प्लस का थ्री लिखेंगे, ये रो कटेगा, कॉलम कटेगा, ये इसका मल्टीप्लाई करेंगे वन माइनस माइनस का फोर यानी कि प्लस का फोर, तो आएगा माइनस का फिफ्टीन प्लस का fifteen is equal to zero. तो अब adjoint ए निकालना पड़ेगा क्योंकि determinant ऑफ ए जीरो हो गया, यानी ए इनवर्स जो है डज नॉट एग्जिस्ट, वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। तो आपको इसके लिए adjoint ए निकालना पड़ेगा। एक मिनट, इसके लिए adjoint ए निकालना पड़ेगा। इस ए को अपने दिमाग में रखिएगा। फॉर adjoint ए, फॉर adjoint A क्या तरीका होता है, ये ए है तो हम क्या करते हैं, let C is cofactor of A, direct कर दीजिए इसको, C is equal to, देखो ध्यान से, इसको लिखेंगे, प्लस में रहेगा, ब्रैकेट लगाएंगे, ये रो कटेगा, ये कॉलम कटेगा, इसका मल्टीप्लाई इससे होगा जीरो माइनस ये माइनस का फाइव। समझ में आ रही बात, आपने कोफैक्टर पढ़े हैं। फिर माइनस लगाएंगे, ये फॉर adjoint है, अभी adjoint नहीं निकल रहा, अभी कोफैक्टर निकल रहा है, सहखंडज सहगुणन खंडज, सॉरी सहखंड खंडज तो आपका adjoint हो जाएगा। देखिए यहां पे आइए, ये रो कटा, ये कॉलम कटा, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा जीरो माइनस, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा प्लस का थ्री। फिर अगला प्लस में रहेगा, यहां पे आइए, रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा जीरो माइनस, इसका इससे मल्टीप्लाई होगा सिक्स। समझ में आ रही होगी बात। फिर यहां क्या आएगा, माइनस रो, यहां पे आइए, रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका इससे मल्टीप्लाई किया zero minus minus five into minus two plus का हो जाएगा, तो ये माइनस ही रहेगा। फिर यहां पे आए, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका मल्टीप्लाई इससे किया जीरो माइनस, इसका इससे किया माइनस का सिक्स, तो प्लस का सिक्स आ गया। यहां पे आइए, माइनस लगाइए, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का फिफ्टीन, और इसका ऐसे करेंगे तो प्लस का हो जाएगा थ्री। यहां पे फिर प्लस में आएगा, यहां पे आइए, ये रो काट दीजिए, कॉलम काट दीजिए, इसका इसका मल्टीप्लाई करो तो वन आएगा, माइनस इसका करेंगे माइनस का फोर आएगा, यानी कि प्लस का फोर हो गया, फिर माइनस आएगा, यहां पे आइए, रो कटा कॉलम कटा, माइनस का थ्री माइनस इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा। यहां पे आइए, ये रो कटा कॉलम कटा, सिक्स माइनस जीरो, तो ये आपका क्या निकला है, कोफैक्टर निकला है। गलती चेक कर लेंगे एक बार, क्योंकि कैलकुलेशन कहीं थो-, थोड़ा बहुत प्लस माइनस गलती हो जाती है कभी कभी। ये माइनस का फाइव आएगा, ये माइनस का थ्री आएगा, ये माइनस का सिक्स आएगा, ये प्लस का टेन आएगा, ये प्लस का सिक्स आएगा, ये माइनस का ट्वेल्व होगा तो प्लस का ट्वेल्व हो जाएगा, यहां पर फाइव आएगा, यहां पर प्लस का थ्री आएगा, यहां पर सिक्स आएगा। तो इस प्रकार से हमने सी निकाल लिया। अब आपको निकालना क्या है, adjoint ऑफ ए। तो क्या होगा, ट्रांसपोज ऑफ सी, सी को आप परिवर्त आव्यूह निकाल लेंगे। क्या होता है, इसका रो को कॉलम बदल दो, minus five minus three minus six Ten six twelve five three six, ये एडजॉइन हो गया। अब क्या करेंगे, अब adjoint का बी से मल्टीप्लाई करेंगे। इसका नाम आपने दिया था A X is equal to B, तो ये बी है। अब adjoint ए का मल्टीप्लाई बी से किया जाएगा। adjoint जरा चेक कर लीजिएगा यही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। adjoint ए इंटू बी निकालिए, adjoint A into B, adjoint A already लिखा हुआ है, minus five minus three minus six ten six twelve five three six, और बी क्या है, बी है आपका टू माइनस वन थ्री। अब इसकी वैल्यू देखिए कि ये क्या निकल के आ रहा है। देखिए मल्टीप्लाई करना आपको आता है, इसको मल्टीप्लाई करके दिखाइए क्या होगा। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो माइनस का टेन प्लस का टेन प्लस का fifteen does not equal to zero पहले दिख रहा है, ये जीरो नहीं आएगा, फिर भी पूरा चेक कर लो। यहाँ सेकेंड कॉलम है नहीं, second row first column minus का सिक्स माइनस का सिक्स प्लस का nine, third row first column minus का ट्वेल्व, मल्टीप्लाई बताया गया है आपको, माइनस का ट्वेल्व प्लस का एटीन, यानी ये आ गया आपका फिफ्टीन, ये आ गया आपका माइनस का बारह, तो माइनस का थ्री, नौ तीन बारह, बारह दून चौबीस, माइनस अठारह, माइनस का छः is not equal to zero. तो जब जब जीरो नहीं होता है तो क्या होता है, इनकंसिस्टेंट, यानी ये असंगत है, इनकंसिस्टेंट यानी कि नो सोल्यूशन, इसका सोल्यूशन पॉसिबल नहीं होगा। तो ये तो अभी आपने चेक किया कि सोल्यूशन पॉसिबल है कि नहीं है। अब हम एक दो क्वेश्चन लेके चलते हैं जिन्हें सॉल्व करके दिखाएंगे कि इसका सोल्यूशन पॉसिबल है तो निकालें कैसे इसको। देखिए ध्यान से, सिक्स अपने आप करिएगा, सेवेंथ से हम सॉल्व करने जा रहे हैं। एक दो क्वेश्चन टू क्रॉस टू के बता देना है जिसमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, और एक आध क्वेश्चन जिसमें एक्स वाई जेड तीनों निकालने हैं, उसको सॉल्व करेंगे आप, ठीक है। देखिए इसका सेवेंथ क्वेश्चन लेके हम चल रहे हैं पहले सेवेंथ क्वेश्चन, ये कह रहे हैं solve the system of equation by using matrix method. लिख के आएगा Matrix मेथड, या इसको Martin's रूल कहते हैं, यानी इसको Matrix मेथड कहा जाए, या दूसरा नाम इसका है Martin's रूल, Martin's रूल भी कहते हैं। इंग्लिश में भी यही आता है, हिंदी में यही वर्ड यूज होता है कि Matrix मेथड से इसको सॉल्व करिए। देखिए ध्यान से, एक क्वेश्चन है आपका five x minus plus two y is equal to four, और seven x plus three y is equal to five, और कह रहे हैं एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करिए। सबसे पहले वही method, writing in matrix form. Steps कोई भी आप स्किप नहीं करेंगे, स्टेप्स शो करना पड़ेगा सभी। राइटिंग इन Matrix फॉर्म, इसको लिख दीजिए। हमने क्या बताया अभी, इसके क्वेश्चन लिखिएगा। ये फाइव गुणांक कहते हैं इसको, ये टू थ्री, ये एक्स वाई और ये फोर फाइव। देखिए यहां पर स्टेप्स याद रखना बहुत बड़ी बात है, इसलिए स्टेप बाय स्टेप आपको इसको पकड़ना ही पड़ेगा। इसका नाम आपने क्या दिया, ए, इसका नाम दिया एक्स कैपिटल, इसका नाम दिया बी। तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ए इनवर्स बी। अब आप कहेंगे साहब ए को बाद में क्यों नहीं ले गए, वही हम बात बात करेंगे। जहां ए क्या है, ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ए इनवर्स निकालना है तो determinant ऑफ ए निकालते हैं हम, यानी इसका determinant निकालना होगा। determinant कैसे निकलेगी, फाइव टू सेवन थ्री, क्या होता है, पांच तीन पंद्रह माइनस सात में चौदह इज इक्वल टू वन। ये जीरो नहीं है, यानी कि आप, आप कहेंगे ठीक है और यूनिक सोल्यूशन, यूनिक सोल्यूशन तो होगा ही, उन्होंने ये नहीं कहा चेक करिए, चेक तो अपने आप हो जाएगा, आपको सॉल्व करना है तो आपको इनवर्स निकालना पड़ेगा। तो ए इनवर्स क्या होता है, adjoint A upon determinant of A. तो पहले इसका adjoint ए निकालिए। क्या तरीका होता है, लेट कोफैक्टर सहखंडज, सहगुणनखंडज ऑफ ए इज सी. इसका मैंने कोफैक्टर क्या मान लिया है, सी मान लिया है। तो सी इज इक्वल टू क्या होगा, A one one, A one two, A two one, A two two. जब यहां लिखेंगे तो ये कट जाएगा, ये थ्री बचेगा, ये माइनस में आएगा, यहां लिखेंगे तो रो कॉलम कटेगा सेवन बचेगा, यहां माइनस में आएगा, ये रो कॉलम कटेगा टू बचेगा, और ये रो कॉलम बचेगा फाइव बचेगा। अब आपको adjoint ए निकालना है तो क्या होता है, सी का ट्रांसपोज। एक और रिवीजन भी हो रहा है, adjoint निकालना आपको सिखा आ जाएगा, determinant निकालना आ जाएगा, इनवर्स निकालना आ जाएगा, तो एक रिवीजन भी हो जाएगा। इसका जब सी डैश करेंगे क्या आएगा, three minus seven minus two five, row को कॉलम में चेंज कर दिया, adjoint ए निकल आया। अब ए इनवर्स क्या होता है, adjoint A upon determinant of A. चूंकि वन निकला कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अदरवाइज हम determinant की वैल्यू वन अपान वन बाहर लिख देंगे और ये आएगा थ्री माइनस टू और माइनस सेवन फाइव, ये आपका इनवर्स निकल आया। अब इस इनवर्स को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में पुट कर दो, putting A inverse in equation number one.
Putting A inverse in equation one. वैसे पुटिंग वर्ड गलत होता है मैथ इंग्लिश में, इसको सब्सटीट्यूटिंग कहा कहा जाता है। क्योंकि मैथ है, ज़्यादा ग्रामर की दिक्कत नहीं होती है, इसलिए आप पुटिंग लिख सकते हैं। अब देखिए वैल्यू रख करके जरा मल्टीप्लाई करके देखो, चेक करो। तब तक हम थोड़ा इसका पेट भर दें इंक से। देखिए ध्यान से, तो रखो जरा यहाँ। यहाँ पर आपने क्या लिखा, x is equal to, यह ए इनवर्स क्या आया, वन अपान वन मत लिखिए, ये आ गया आपका three minus two minus seven five, और b क्या है फोर फाइव। देखिए इसका ऑर्डर क्या है टू क्रॉस टू, इसका ऑर्डर क्या है टू क्रॉस वन, तो मल्टीप्लाई पॉसिबल है। अगर आपने इनवर्स बाद में लिख दिया होता तो ये टू क्रॉस वन और इनवर्स टू क्रॉस टू, तो मल्टीप्लाई ना होता, इसलिए इनवर्स पहले लिखा गया यहाँ पर, ये रीजन उसका है। अब मल्टीप्लाई करके दिखाइए, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम तो twelve minus ten, second row first column minus अट्ठाईस, सौ अट्ठाईस पाँच पच्चीस पच्चीस, तो ये वैल्यू क्या, अच्छा इधर क्या चल रहा है, इधर एक्स वाई चल रहा है, इधर क्या वैल्यू आ गई, ये वैल्यू आ गई टू और माइनस का थ्री। तो इक्वेट कर दो दोनों तरफ, equating both the side, equating both the side, तो x की वैल्यू क्या आ गई टू और y की वैल्यू क्या आ गई माइनस का थ्री। अब आप कहेंगे एग्जामिनेशन में ये सही है गलत है, हम क्या करें। एक तो आप चेक करिए भाई गलती ना हो, हम नहीं चेक कर सकते क्योंकि हमको वीडियो रिपीट करके रिप्ले करके देखना पड़ेगा, आप चेक करिए। दूसरा ये होता है कि आप ये वैल्यू उठा के यहां रख दीजिए, देखो ये आ गया आंसर आपका। x को टू और y को माइनस थ्री रखोगे तो x को टू रखोगे तो यहां क्या आएगा टेन, y को माइनस थ्री करोगे तो माइनस का सिक्स, ये फोर आ रहा है। ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई कर रही है, ये वैल्यू यहां चेक कर लो तो अपने आप चेक हो जाएगा, दिस सोल्यूशन इज करेक्ट. तो ये सेवेंथ क्वेश्चन है, एट्थ अपने आप करेंगे, एट्थ नाइन टेंथ सेम है। अब इलेवन देखिए आप, रेंडमली हम डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि सब क्वेश्चन के मेथड सेम है, इसलिए उसको अपने आप कर लीजिएगा, गलती ना हो बस। और इसके लिए inverse, adjoint, multiplication of matrix ये पहले से वीडियोस में बताए जा चुके हैं, इनको पहले देख लीजिएगा, इसके डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, इसको जरूर देख लेना, ठीक है। इसका आप देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, चूंकि एक्स वाई जेड का है तो थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन होगा, देखिए ध्यान से। ये है two x plus y plus z is equal to one, x minus two y minus z is equal to three upon two, और ये है three y minus five z is equal to nine. सबसे पहले इसको आपको Matrix फॉर्म में लिखेंगे, writing in matrix form, writing in matrix form. देखिए कोफिशिएंट लिखिए इसमें, इसका x का क्या है वन, इसका क्या है वन, सॉरी पहले x का क्या है टू, दूसरे है वन, तीसरे में नहीं है नन। इसमें y का क्या है वन, यहाँ y का क्या है माइनस टू, यहाँ y का क्या है थ्री, यहाँ z का क्या है वन, यहाँ z का क्या है माइनस वन, यहाँ है माइनस का फाइव। फिर क्या लिखेंगे, x y z is equal to, यहां लिखेंगे वन, यहां लिखेंगे थ्री अपान टू, यहां लिखेंगे नाइन। ठीक है, इसका नाम आपने क्या दिया ए, ये ए हो गया, ये एक्स हो गया, इज इक्वल टू बी हो गया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई ए इनवर्स बी। अब वही चीज है, आपको इनवर्स निकालना है। देखिए मेथड उतने ही होंगे, स्टेप्स जितने आपने एक्स और वाई में लगाए हैं, थोड़ा लेंदी हो जाएगा। तो अब पहले आपको क्या करना पड़ेगा, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना पड़ेगा, इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालिएगा। Determinant two one zero one minus two three one minus one minus five. Determinant expand करना आपको आता है, किसी एक रो के लांग यहाँ एक जीरो है, किसी के लांग हम एक्सपेंड कर लेते हैं। देखिए टू लिखेंगे, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, फाइव टू द टेन प्लस का टेन आएगा, माइनस ये माइनस का थ्री होगा तो ये हो जाएगा प्लस का थ्री। फिर माइनस का वन लिखेंगे, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, ये माइनस वन आएगा, माइनस ये माइनस का टू आएगा तो प्लस का टू हो जाएगा, और ये लास्ट वाला जीरो है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये क्या हो जाएगा छब्बीस, और ये आपका आ जाएगा माइनस का वन, तो ये वैल्यू आ गई है पच्चीस is not equal to zero. एक सेकेंड, यहां पर एक बार और चेक कर लीजिएगा। टू लिखा आपने, ये रो कटा कॉलम कटा, ये आ गया, फिर माइनस का वन लिखा, रो कटा कॉलम कटा, इसका इससे मल्टीप्लाई करें माइनस का फाइव आएगा, ये माइनस का फाइव आएगा, और फिर इसका मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का थ्री आएगा, ये माइनस, ये थोड़ा कैलकुलेशन सही कर लीजिए। तो ये हो गया आपका, ये आएगा छब्बीस, ये माइनस का प्लस का आठ हो जाएगा, ये चौंतीस हो गया, is not equal to zero. ये adjoint ए आपका निकला, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकला। अब क्या इनवर्स चाहिए आपको, क्या करेंगे हम, मान लेंगे let cofactor of A is C. तो सी इज इक्वल टू क्या निकलेगा, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. पहले आप वीडियो पॉज करके एक बार अपने आप लगा लीजिएगा, फिर देखिएगा उसको, ठीक है। देखिए ध्यान से, इसी में हम निकाल देते हैं, आप अलग निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, निकालना आपको सिखाया गया है। देखिए जब ए वन वन लिखोगे ये, तो पहले तो प्लस में रहेगा, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका ऐसे मल्टीप्लाई किया आ गया टेन माइनस, इसका ऐसे मल्टीप्लाई किया माइनस का थ्री, तो ये प्लस का थ्री हो जाएगा, ठीक है। यहां पे आइए, ये माइनस में रहेगा, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, ये माइनस का फाइव माइनस का जीरो, तो आएगा माइनस का फाइव माइनस का जीरो। यहां पे आइए प्लस में रहेगा, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, थ्री माइनस जीरो, तो आएगा थ्री माइनस जीरो। प्रोसेस मालूम होगा आपको। माइनस, यहां पे आइए, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा माइनस का फाइव, माइनस लगाएंगे, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करोगे माइनस का थ्री, फिर प्लस में रहेगा। यहां पे आइए बीच में, रो कटा कॉलम कटा, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करोगे माइनस का टेन माइनस, इसका ऐसे करोगे तो माइनस का जीरो, यहां पे माइनस आएगा, यहां पे आ जाओ, रो कट गया, कॉलम कट गया, यहां पे है आप, रो कटा कॉलम कटा, two into three six minus zero, six minus zero, यहां पे आइए प्लस में रहेगा, रो कट गया, कॉलम कट गया, माइनस वन आएगा और माइनस टू आएगा तो प्लस का टू हो जाएगा, फिर माइनस लगेगा, यहां पे आइए, रो कट गया, कॉलम कट गया, माइनस टू माइनस वन, और यहां पे आइए रो कॉलम तो minus four minus one, minus four minus one, तो ये आपका को फैक्टर निकला, ठीक है। इसको आप इसको फिलहाल नहीं छेड़ेंगे क्योंकि यहां वैल्यू रखनी है अभी। <coughs> सी क्या आया, ये क्या हो जाएगा थर्टीन, <coughs> ये माइनस का फाइव यानी प्लस का फाइव हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये माइनस का एट यानी कि प्लस का एट हो जाएगा, ये माइनस का टेन हो जाएगा, ये माइनस का सिक्स हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये माइनस का यानी थ्री हो जाएगा, ये माइनस का फाइव हो जाएगा। अब आपको adjoint ए निकालना है यानी ट्रांसपोज ऑफ बी, वैल्यू यहां रखनी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Adjoint ए निकालिए, सी को ट्रांसपोज कर दो, तो adjoint ए क्या निकलेगा, ट्रांसपोज ऑफ सी, इसको ट्रांसपोज कर दीजिए, thirteen five three eight minus ten minus six one three minus five, ये निकल आया adjoint ए। अब ए इनवर्स क्या होता है, adjoint A upon determinant of A, ये थर्टी फोर निकला, बाहर लिख दो, अभी अंदर मत इसको ले जाइए। और ये क्या आएगा, thirteen five three eight minus ten minus six one three minus five, ये इनवर्स आपका निकल आया। इस इनवर्स को उठाओ और इक्वेशन नंबर वन में रखो। बड़ी बोरियत वाला कंसेप्ट है क्योंकि बहुत सारे स्टेप्स हैं, बहुत ध्यान से करिएगा और एक क्वेश्चन बोर्ड में आता ही है, आता ही है और आता ही है, ये ध्यान रखिएगा। Putting A inverse in equation one, ये x है, x बोले तो x y z, ये ए इनवर्स है, तो पहले वन अपान थर्टी फोर इधर कर दो, ये आ जाएगा thirteen eight one five minus ten three three minus six minus five और इंटू बी, बी क्या है वन थ्री बाई टू और नाइन, ये है। अब इसका मल्टीप्लाई आप करिए, ठीक है, मल्टीप्लाई गलत गलत नहीं होना चाहिए। वन अपान थर्टी फोर, पहली रो पहला कॉलम, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थर्टीन, इसका ऐसे करोगे तो टू फोर जा एट, बारह प्लस का बारह और प्लस का नौ, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करो तो वन का फाइव से करेंगे तो फाइव आएगा, माइनस टेन का मल्टीप्लाई थ्री बाई टू करोगे तो टू फाइव जा टेन प्लस का फिफ्टीन आएगा, माइनस का फिफ्टीन आएगा और प्लस का सत्ताईस आएगा। यहाँ पे आएंगे थ्री आएगा, माइनस सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री बाई टू से टू थ्री जा माइनस का नाइन आएगा और माइनस का पैंतालीस आएगा। इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा। वन अपान थर्टी फोर ये कितना होगा, तीन दो पाँच, नौ पाँच चौदह चार अथा एक, एक दो थर्टी फोर आएगा। ये हो जाएगा आपका माइनस का दस और ये आएगा आपका सत्रह हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका माइनस का छः बचेगा और पैंतालीस छः इक्यावन, माइनस का इक्यावन, भाई पैंतालीस और नौ, नौ पाँच चौदह, चार एक पाँच चौवन हो जाएगा और तीन करेंगे तो माइनस का इक्यावन आएगा। अब थर्टी फोर के अंदर ले जाओ तो ये आएगा thirty four upon thirty four, seventeen upon thirty four और minus fifty one upon thirty four. अब इसे आप कैलकुलेट कर लीजिए, इधर चल रहा था एक्स वाई जेड, इधर क्या आया वन, वन बाई टू, सत्रह तो इक्यावन, सत्रह चौंतीस, माइनस थ्री बाई टू। अब इसको एक्स की वैल्यू क्या आ गई वन, वाई की वैल्यू वन बाई टू आ गई और जेड की वैल्यू माइनस थ्री बाई टू आ गई। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को आप लगाएंगे। This is the question number eleven. Twelfth is a similar, अपने आप करिए। थर्टीन फोर्टीन सभी सेम है, उन्हें अपने आप करके चेक कर लीजिए, ठीक है। एक क्वेश्चन और बता देते हैं, नहीं आप कहेंगे बहुत चालाक है, एक क्वेश्चन बताने के बाद हमको पागल बना दिया, अपने आप लगाइए। एक क्वेश्चन जो फिफ्टींथ है, उन्होंने लैंग्वेज थोड़ा चेंज की है, कहना जो चाहते हैं ये क्वेश्चन पहले वाले हैं लेकिन थोड़ा सा अजीब तरीके से कह रहे हैं। देखो जरा, इन्होंने बस अपनी बात कहने में थोड़ी चालाकी दिखा दी है, जरा समझिएगा। फिफ्टींथ क्वेश्चन, फिफ्टींथ क्वेश्चन, इन्होंने एक Matrix दी है A two three one minus three two one five minus four minus two, और कह रहे हैं फाइंड ए इनवर्स। पहले कह रहे हैं ए इनवर्स फाइंड करिए। चलिए determinant ऑफ ए निकालते हैं पहले। Two three one minus three two one five minus four minus two, इसको एक्सपेंड कर दो। टू हमने खोला, एक जीरो कर सकते हैं हम, लेकिन कोई जरूरत नहीं है। टू हमने लिखा, ये रो हट गया, कॉलम हट गया, ये आएगा माइनस का फोर, माइनस ये प्लस का फोर हो जाएगा। फिर माइनस थ्री लिखेंगे, ये लिख रहे हैं हम, माइनस थ्री लिखेंगे, रो कट गया, कॉलम कट गया, इसका ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का सिक्स आएगा, माइनस ये फाइव आएगा, फिर प्लस का वन लिखेंगे, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, ये ट्वेल्व आएगा, माइनस टेन आएगा, तो आएगा जीरो, ये आएगा वन यानी माइनस का थ्री, और ये आएगा आपका प्लस का टू यानी कि minus one is not equal to zero, यानी इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। फिर क्या करेंगे, let C is cofactor of A. आप कहेंगे साहब आपने सी क्यों माना, उसका रीजन है, अभी हम बाद में बात करते हैं। तो सी कैसे निकलेगा, वही बात, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two and A three three. अब इसकी वैल्यू आप निकालिए, थोड़ा सा एक आध मिनट अपना दिमाग लगाइए।
वीडियो के पॉज करके सबसे पहले आप अपने आप इस क्वेश्चन को लगाने का प्रयास करेंगे। देखिए ध्यान से, इसको अलग-अलग निकाल के लिख सकते हैं, चाहो तो इसी में नोट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। सी इज इक्वल टू, देखिए यहां पे आइए, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, आप डायरेक्ट करते हैं माइनस का फोर और ये माइनस प्लस का फोर, फिर यहां पे आएंगे माइनस लगाएंगे, ये रो कट गया, कॉलम कट गया, ये माइनस का सिक्स माइनस ये माइनस का फोर यानी कि प्लस का फोर आएगा। फिर यहां पे आइए, रो कटा कॉलम कटा, ये आएगा थ्री माइनस टू। एक सेकेंड, थोड़ा राइटिंग गड़बड़ है, उसे समझने की कोशिश करिएगा। अब थ्री माइनस टू यहां पे हम लिख रहे थे, ये कटा ये कटा, यहां पे आएंगे माइनस लगाएंगे, रो कट गया कॉलम कट गया, ये सिक्स आएगा माइनस फाइव आएगा। यहां पे बीच में आइए, ये रो कट गया कॉलम कट गया, रो कट गया कॉलम कट गया, माइनस का फोर और माइनस का फाइव, यहां माइनस लगेगा, रो कट गया कॉलम कट गया, टू प्लस का थ्री। यहां पे आइए, ये रो कट गया कॉलम कट गया, माइनस का यानी प्लस का ट्वेल्व माइनस का टेन, यहां माइनस लगेगा, रो कट गया कॉलम कट गया, माइनस का एट प्लस का फिफ्टीन, ये रो कट गया कॉलम कट गया, ये फोर प्लस का नाइन, यानी कि ये आ गया आपका जीरो, ये माइनस का टू होगा, माइनस बाहर लिखा है तो टू हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये माइनस वन हो जाएगा, ये माइनस नाइन हो जाएगा, ये माइनस फाइव हो जाएगा, ये टू हो जाएगा, ये माइनस का सेवन हो जाएगा, ये थर्टीन हो जाएगा। ये निकला है आपका कोफैक्टर निकला है। आपको adjoint ए निकालना है, तो जब adjoint ए निकालेंगे आप, adjoint ए तो हो जाएगा, इसका ट्रांसपोज कर दीजिए, एक बार कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा, कहीं भी हल्की फुल्की गलती हो सकती है, बड़ी भी हो सकती है। Zero two one minus one minus nine minus five two minus seven thirteen. अब जरा समझिएगा, adjoint ए निकल आया। पहला क्वेश्चन इन्होंने कहा है adjoint ए फाइंड करिए। इसके बाद एक कहे क्या रहे हैं और ऐसा इन्होंने पहले क्यों निकलवा लिया। देखिए इन्होंने कहा यूजिंग ए इनवर्स, यानी इस इनवर्स का यूज करके कुछ एक सिस्टम इक्वेशन लिखा है। ये लिखा है two x minus three y plus five z is equal to eleven.
Three x plus two y minus four z is equal to minus five और x plus y minus two z is equal to minus three. बोले इसको सॉल्व करो, तो आप लिखेंगे writing in matrix form, language लिख लेंगे अपने आप। तो जब Matrix फॉर्म में लिखोगे तो आएगा two three one minus three two one five minus four minus two x y z is equal to eleven minus five minus three. इसको आपने ए माना, इसको आपने एक्स माना, इसको आपने बी माना, एक्स हो गया आपका ए इनवर्स बी, ठीक है। Where A is what, where A is equal to two minus three five three two minus four one one minus two. जरा पहले जो ए लिखा था उसको चेक करिए क्या लिखा था, वो यही लिखा था two minus three five three two minus four one one minus two, यही तो लिखा था। तो इसका इनवर्स निकालना पड़ेगा, वो पहले से निकलवा लिया, सॉरी अभी तो adjoint नहीं निकाला है। ए इनवर्स यहां क्या निकलेगा, adjoint A upon determinant of A. इसकी determinant वैल्यू क्या निकली थी, माइनस वन निकली थी, तो माइनस बाहर लगा दो तो ये आएगा zero minus one two zero two minus nine minus seven one minus five thirteen. ये आपका इनवर्स निकल आया, वो यहां यूज करना है आपको।